तू ही सागे, तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा संसार में आपने जीगी चीए चत्तापन सतत एउ लागे छे के कई खूटे छे आपनने भीतर मां प्रश्ण जागे छे के आबेदु श्नू छे यने शामाटे छे जे लोको जागया छे एमने अंदर उभाथता आबेदा प्रश्णोंनू समाधान करिऊ छे एवी घणिमती चेतना होए आ दिशामा पोट-पोटानी रिते योगदान आपेलू छे आमानू एक छे योगदर्शन आ योगदर्शन मां समक्द्र जगतनू रहस्चे जे छे एमां जीव कई रिते बंधाई छे कई रिते छूटी शक्ये छे एवदू वैग्नानिक रीत थी नानामा नाना सुत्रन रूप मां बताव्यू छे आखा योगसुत्रन चार भाग पाड़या छे पहलो भाग ए समाधी पाद छे एमां आ यात्रानो नक्ष आपी जिदो छे लक्ष पर पहुँचवाना मार्ग अने मार्ग मां आवता अंतरयो शूशू छे ते बताव्या छे बिजो भाग चे ते साधन पाद छे यात्रानी अंदर साधन शूशू लईजवान जेती यात्रा सरणता थी निर्विगने पसार थाए त्रिजो भाग ते विभूती पाद छे यात्रामा आवता जुदा जुदा मुकाम क्या मळती सिद्धियों ना वयस्थान तेमा बताव्या छे चोथो भाग छे कईवल्य पाद एमा पोँचवाना स्थड़े औने पोँच्या पछी जे रहस्य में घटनाओ बने छे एनो उगाण करियो छे योग सुत्र नो आचे आच्चो पातलो नक्षो योग सुत्र नी यात्रा आ नक्षा प्रमाणे करवानी छे साथ सोती वदू पाननू एक उस्तक सहयोग थी समाधी श्री ओशो आनंद आश्रम माधवपूर खेड़ना स्वामी श्री ब्रह्म वेदान्त जीनू सीधी सरल अने श्रीरानी जें गले उत्री जाए तेवी समझूती आपतुँ पतंजली योग सुत्रपर नू भाष्य ते सहयोग थी समाधी माथी हमना जे खंड आपने वाचो तेले वा मावयो छे प्राचिन भारत ना रूशी मुनियो मनीशियोए मनुष्यनी विकास यात्राना मार्गो विविद्ध स्वरूपे आपनी समय स्पष्ट खर्याच्या 5000 वर्ष पहला उदित थयल महर्षी पतंजली एवाज एक परम रहस्यवादी रूशी च्या जाग्रत चेतनाना दर्षन प्रमाने एक मत एव पन छे कि पतंजली एक कोई एक व्यक्तिनों नाम न थी पन ते योग नी एक प्रक्रिया छे एन्या एक दर्षन नी एक विधी छे आ संदर्भ मां श्री राम दुलारे बापुनों एक प्रसंग प्रकाश पाड़े छे ते वोए बेहाद बेगा करी ने होजना धोरिया मां वहता पाणी मां थी पाणी लिदूं अने पछी तेनी अंजली आपी ने कहूं आ छे पतंजली पहला ग्रहन करे पछी दारण करे अने पछी अरग्य आपे इतले के अरपन करे ए छे पतंजली स्वामी ब्रह्म बेदान जी पोताना प्रवचनों मां वारववार कहे छे के जीवन तो हर क्षणे भेतू जाए छे तेने हीरे नाव मां ग्रहन करवानू छे दारण करूं एटले सतक्त वर्तमान क्षण मां जीवन अने छे उटे अस्तित्वने अरपन थाई जाए एटले पतंजली पूर्ण पतंजली रूशी एक स्पिरिच्यूल साइन्टीस्ट छे एमनु योग सुत्र एचार पाद्मा भेंचायल छे अने तेमा बढ़ा मळीने 155 सुत्रों छे समाधी पाद्मा 51, साधन पाद्मा 55, विभूती पाद्मा 55 अने कईले पाद्मा 34 सुत्रों समायलां छे पतंजली योग सुत्र ना हार्द समान आ चारे पाद्मी तुकी छतना स्पष्ट समझ आपने अतितना शब्द सत्वारे प्रारभ मा जाने वी छे पतंजली योग सुत्र एक गनीत जेवू शुद्ध विग्रान छे ते समझवानों दुष्कर जरूर छे पन तेना ते योग शास्त्र ना साधकों माटे विकासनी संभावराना द्वार खुल्यां छे तेमा जिवननों कोई विरोध न थी परंतो सभानता पूर्वक्नी समझ सातेनों स्विकार छे ओशो तुरुशी पतंजली ने अंतर जगतना सौथी मोटा विग्नानी कहे छे ते ओख कहे छे कि अंतर जगतनी पौँच्छे ौँश्या कवी होई चे जे वो बहीर जगट मां प्रवेश करे छे, मोते भागे हम्मेशा एक वहिग्नानिक होई छे रुशी पतन जली एक दुरलब पुष्प छे, तेमनी पासे वहिग्नानिक मगट छे, परन्त तेमनी यात्रा भीतरी छे, आवों ओशो कहे छे आपने पन योग सात्राना आच्छा पात्रा नक्षाने केडिये, चाली ने आपने जिवन यात्राने भीतरी बनावानों विरल प्रयास करिये तेविशुभखामना डूंडता है तो किसका सहारा डूंडता है तो किसका सहारा